करता हूं और हम बात करें रहे बेसिक of quantum mechanics और आज ये साथ वा लेक्ट्टर है होपसो और लेक्ट्टर मतलब छोटे ही रहेंगे दस मिनिट पर ना मिनट टीस मिनट इसना काफी है डेली देखने के लिए ठीक चले कोई अब आज हम क्या बात करने वाले हैं या क्या मैं बताने वाला है उससे पहले अगर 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 देखा जाए तो अगर अच्छा रहा कि ब्लैक बॉड़ी राडियेशन इस पर्स्ट आना आई होप किलियर अब आउट लेक्टर नमबर तू आप देख सकते हैं फिल से ठीक उसके बाद मैं आपको फोट एलेक्ट्र एफेक्ट बता जाता है बड़ा सिंफल सा इन तीन फिनोमनाल से हमने क्या बात सीखी बस चलिए बात सीखी कि लाइट होती है लाइट वेव है और वेव के साथ में यह क्या है पार्टिकल भी है जिस पार्टिकल को क्या कहा जाता है फोटॉन कहा जाता है उसे फोटॉन मानकर ही प्लांक न प्लांक ने अपनी थियोरी को और आज प्लांक का हैपी बर्डे भी है ठीक 162 तो प्लांक ने उसी चीज को मान के अपना डिस्प्लेस्मेंट लौ दिया यह वाला यह वाला ठीक एनद सेम थिंग आगे हम से देखते हैं फोटलिक पर छाए कि पार्टिकल मान के ही अच्छाच लौक रफ्लेस्प्लाइड जी गई और यह वाला ठीक वन जाएंग वोटाइम तो उन चीजों से मैंने क्या सिखा कि वेव पार्टिकल की तरह बहेव करती है जिसको क्या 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 गया फोटन कहा गया उस फोटन के एनरजी कि e ब्लावर hnub के बरावर होती है ये ब्लावर hnub के ब्लावर होती बtha है यहाँ अब आगे क्या किया गया इप ब्लागले व एक पार्टिकलिप्लिफन साहिं जोटे particle है वह क्या होते है वे होते हैं कि याईनी हमने क्या Despite اع किया बड़ा सिंपल किमकरा के म결द कर दांग तो उससे हमें क्या कहा गया कि यह आडल है इसको कास्या स्मय है इसको फिसक का फिसक पार्टिकाह प्रूफक किया गया और आई हम आपके से सबाद्ध एं यारे कर लें से मिला ब्लाक़ से सट्फोडि अशो ईगेसरी करें ड्लांग धार्ग शेयलॉ अब्लрах और्रायं कौंद्ध एक्ट्व क्रोंविवेक्ट्व दे OnePlus जा गश्वेशन गर्मिंट गश्वेशन दाना इसले आप्या इंट्रफेश्वेशन गर्मेट उसके बात में आपका यह हो गया फिर आपका इंटरफेलेंस एक्सप्रमेट पाच एक्सप्रमेंट अब आज कहारते हैं आज एक इंट्रेस्टिंग चीज है अगर इंट्रेस्टिंग लगे तो मुझे बताईएगा अथर्वाइज ऐसी कुछ बात नहीं ठीक नाव बहुत किती होड़ी है आपको सबको अच्छे से पता है आयोग बहुत अच्छे से बता है जो B.Sc. Part 1 और Part 2 student को आपको सबको अच्छे से पता है अब यह कैसे बन गए अगर आपको याद हो तो क्या था कि बड़ा सिंपल सा आपको अच्छे से आपको बहुतπως कि डापको सब अच्छे से नहीं गार शापको अच्छे से से पूड़े हो वहुत किया तो बहुत अच्छे सा है इस को सबको बटा सिंपल साथ हो उस ने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ता जितने भी और वाँ संब बता दी अब उसने क्या कहा अगली लाइन ही यहां पर इंपोटन्ट ही जाता है कि जो एंगुलर मोमेंटम होगा अंगुलर मोमेंटम होता है किसका इलक्टॉर्न का वह एंगुलर मोमेंटम को उसने कहा ब बता बताया था कि जो एनेरजी थी फोट न की कि किसके बरावर थी बरावर ह एट नुके जो एनरजी इस डेदेर की होगी जूससे फोर्टन मंगें मर्लय आध खलह काले थिक है रा साधिकर कफोलर में ले लेम है ले लिए पोट्वर् तो हमें जो अगली एनर्जी यानि जो रेडियेशन है उसमें एनर्जी कितनी मिलेगी यानि मुझे मिल सकता है 1.4 एलक्ट्रोन वोल्ट अगर में पास यह फोटॉन है या फिर हिस्से अगला कितना मिलेगा 2.1 एलक्ट्रोन वोल्ट ठीक I got I hope you have got a clarity ठीक there is no problem तो यहां पर क्या हुआ यहां पर भी उन्होंने क्या खिकwał अगल क्या होगा वह नमबर से क्या होगा क्या होगा होगा उन्हूंर्बर एड्विंकgsव में आपको दिया था वाला स्टेर्स वाला स्टेर्स कि यू कुड नॉट आप कभी भी 1.5 सीडी नहीं चड़ सकते इसक्वाइट इंपॉसिबल ऐसा नामुंकिन है होना कि आप सब्सक्राइट नामुंकिन इसा कभी जाता के बराबर हो सब्सक्राइब यहां पर क्या कंदा है कि यह थे जो पार्टिकल होगा सही और उस बेव की एक वेवलेंथ होगी जिसको उन्होंने कहा लैम्डा और लैम्डा को उन्होंने कहा यह ब्राबर होगा एच अपॉण पीके यह हो गया दी ब्रॉबले पूसिपल ठीक अब अब देखो अब क्या कहना है हमारा कि इस टैट आट अब ठीक शरी तो अब यहां क्या कहना है हमेरा Let Consider यह कोई एक बोहर और्बट है यह क्या है इसका मतलब क्या होगा इसके रेडियस कितनी होगी अगर सर्कुफेंस के बात करो यानि परीदी की में बात करो इस टू पाई र यानि इसका टू पाई र के बरावर यानि डैट मीन वाट एक लंबी लाइन खीचते हैं और यह लंबी लाइन टू पाई आज के बरावर है, तो अगर वेव है, एलक्टॉन, तो ये वेव एक फेज में होगी, पूरी के पूरी यहां तक, यानि ये complete cycle पूरी करेगा, इस थोड़ अगे बढाते हैं, तो ये हो गया, अगर मेरा पार्टिकल वेव है तो उसके साथ मेरा वेव जुड़ी हुए, तो ये लेम्डा, वन लेम्डा, 2 लेम्डा, 3 लेम्डा, ठीक है, तो नमबर एंज दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो यह एक किसके बदावर होगा 2 pi r यानि मेरी जो 2 pi r है 2 pi r is equals to what n lambda where n is a natural number basically n is a natural number it is equal to and that lambda is a de Broglie equation simply so now I am replaced that lambda is n times h upon p think it is okay I hope so now what it is now it is implies that it is implies that what implies that 2 pi r and p is there so what I am do I do r dot p is equal n times of h upon 2 pi so what it is it is angular momentum r e is equal to angular momentum simple so yeh that was the application of the de Broglie wavelength and jobohar quantization hai yeh de Broglie wavelength se satisfy hoota hai toh bada simple sa hai ki de Broglie wavelength is ke then the it is a jumping energy of the photon bada simple sa aur bohar thiori a bohar thiori ane ke baad me atomic kis actor mein maal o kiranti a gayi eek bohut acche se thik or wo kiranti bade simple sa thi thi ki yeh atomic spectra op acche se define karne laggi yeh wale atomic spectra ki eek electron dousari electron eek electron dousari orbit me jata hai tisari me jata hai tisari se pahli me jata hai dousari me jata hai tis tari me jata hai tis tari se mujhe kya mila spectral lines ki confirmation milnene nebhi yeh eek bohut bade jit ta yeh system me thik hai chalye yeh is liyeh is liyeh bas mein aagay bhi yeh apart kar mein aagay bhi clearer keringo is ko now ab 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 hume kya dekhna hai hai ki how ab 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 idea kya dlexhuns kya hai ok the item is there the idea of अब यह क्या चीज है यह कहां से इमिडिट लिया ही ठीक है अब आइड ऑफ असंटिटी क्या है यहां पर देखिए यहां पर क्या है अगर x small होगा वह क्या कहते है अगर x small होगा basically x means the lambda is very small actually उनका कहने का मतलब यह है कि lambda is very small then what was the problem with that जब lambda कम होगा तो क्या होगा पी को बहुत ज्यादा हो जाना होगा है अगर मैं बहुत दिवरी की इसकी इसकी बात करते हैं अगर lambda is h upon p if there the delta lambda and what it is is h upon delta p तो क्या problem आएगी कि जब h चोटा होगा तो पी को लार्ज हो जाना पड़ेगा और अगर मेरा पी बढ़ा होगा एक लेंड़ा बढ़ा अगर मेरा पी को छोटा हो जाना पड़ेगा ठीक है उसी चीज को है समझाने की कोशिस की गई है इस पर जब यह बात जब दी ब्रॉग्ले प्रिंस्पल क्या कहता है कि दी ब्रॉग्ले प्रिंस्पल से ही यह चीज एसउसिएट कर दिया कि यहां पे डेल्टा एक्स्ट एकुरेट अगर मेरा लेंडा वह कुल एकुरेशिस है न पढ़ा है तो पी के साथ में फॉल्व में है क्योंकि पी आशोषेट विद लेंडा और बेसिकली लेंडा इस पेस फ्रेम तो यहां फॉल्व माई तो यह एक अजूम्शन किया गया या एक क्या कह और इस चीजब को कहा गया uncertainty principle इस बात को क्या होगा अगर आप लैम्डा छोटा है तो basically p को बड़ा होना होगा और पी छोटा है तो एक को बड़ा होना ही होगा तो बड़ा सिंपल से हैं कि दोनों के बीच में एक क्या होना चाहिए optimization होना चाहिए और उप्रिमाइजेशन को डिक्रेर करने के लिए अंसर्टेटिव प्रिंसपल को दिया गया और बिसिकली समवन आर कॉल तो वहाँ पर क्या है इसको एक बड़े से बोर्ड पर लगाया हुआ है और बोर्ड पर लगाने के वाद हम पर लिखा हुआ है यानि हमारे जो को बाउंड किया गया है कि you could not measure आप जो मेजरमेंट कर रहे हैं वो मेजरमेंट इस प्रिंसिपल से नीचे नहीं जा सकते बाकि यह चीज अब थोड़ा सा बदल गई है जैसे यहाँ पर फोर पाई लिखका है फोर पाई को कनवर्ट निटो पाई अप्टर आप्टर 1922 बट अब यहाँ तक कितना समझे लिया अब जो लाश्ट चीज है वह बहुत ज़रूरी है अब हम थोड़ा सा कॉंटा मेकानिकल रूट की तरब बढ़ते हैं ठीक है अब कॉंटा मेकानिकल रूट की तरब बढ़ने के बाद क्या अब देखो अभी तक मैंने क्या आपको पहले पहले ही बार से मैं एक चीज समझाने के कोशिस कर ता कॉंटू मेकानिक में हमने क्या कि जो फिनॉमेना थे पहले फिनॉमेना क्या थे कि light को particle provs kia और फिर पार्टिकल को wave provd kia अब नहीं जो wave नहीं यानि हमने यह तो देख लिया particle जो मुझे मिला वो क्या है वो photon है उसके energy क्या है वो सब चीज क्या है वो सब जीज देख लिया लगिन अभी मैंने wave नहीं देखी यह जो वेव दी अब्रोग ले जरी है क्या यह वह वही वेव है कि जो मुझे कहा मिलती है पानी के जैसे मिलती है यह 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 जो अब हमने कहा कि यह अब जोमेने बताया कि यह वालि वेव होगी यह ऐसे चलेगा वाहता है झाल कि जो हमको की जो बेली है या चोटे पारिकल्स की मिलेगी वह ने यही किस तरह की नेचर रखती है ना अब सुनेचर को समझने कुछिस करते है इस जनल फॉम्ला फो द वेव बड़ा सिंपल सा है आपको पहले से पता होगा कि यह 12th क्लास में बताया जाता है वहां पर प्रगामी तवेंगों के नाम से आता है ना आहिए नॉन असर्टेशिति वे असर्टेशिति वेव फिक है नाओ अनौ सैकिंड थि टेस वेव नंबर को पता है को पता है के बडाबर तू पाइप अपन लेंगदा आज़ तो डॉमेगा अपन फिके बडाबर हो जायेगा ना अब दी ब्रॉगले वेवलेंद की फेज वे ठीक हैना नौह ये कौझ को समच में आगया अगा तो ता देव खेंगले फेज वैलशिटी इस तरह से डेकलेट की जाएगा फेज में जी फेज में सिवाटalten के फेज होता है मैं और जेसे होता first pass that's called first phase and another pass you have got and another phase and then another phase तो जो phases होंगे मेरे किसके कैने wavelength हो सकता है exit wavelength ना ओर मेरी सब की ठीक है एक हुआ है इलक्टॉन के velocity सेम है बट जो wave मुझको मिल रही है क्योंकि अगर मैं देखो बहुत मादल की बात करता हूं तो बहुत मादल में देखो जो n n barabur 1 है अगर if I am says n barabur 1 तो number n barabur 1 यह जाएगा वहां पर क्या हो नो होगा पूरिकी पूरे circle के अंदर सिर्फ एक वेव आएंगी ठीक है अनादर वन पूरे circle के अंदर दो वेव आएंगी परीथी बदल सब चीज बदल गया तो यह उसका बदलेगा यानि अगर मेरी एक वेव इस तरह से चाहले पिक्वेन्सी रख रही है तो दूसरे वेव फाप में फीक्वेंसी रखे तो दूसरी वेव उससे जाधा है फिक्वेंसी रखे तो यह मेरे फेज होंगे है ना तो that's called a phase velocity जो भी फेज होगा फेज नमबर 1,2,3,4 जो भी फेज होगा उस फेज के लिए इस velocity को किया इस नोट डिलेक्टली एक्टम और एक एक वेव को मैंने दूसरे वेव के साथ तो मुझे कुछ ना कुछ इस तरह का पैटन मिलेगा है यह पैटन बड़ा जाना पहचाना है आप लोग पता है ठीक है तो बड़ा सिंपल सा अगर मेरी पर्स्ट वेव यह है और अनादर आप टोल्ड यह तो प्रिंसपल आप सूपर पोजिशन राम यूज यह ना कि य वराबर इस वाइवन प्लस वाइटू और छोटासा मैथमेटिक साइन डी प्लस साइन ठीका फॉर्मलर लगा के वाट आप गॉट आप आप गॉट लाट लागा के वाट आप आप गॉट ल इस गुरूप वैलोशिटी तो गुरूप की जो वैलोशिटी होगी वो इस तरह से दिखाए जाएगी फिक एटें अन दैं टैस मुटिंग लाइक डैट अब गॉरूप सिंपल है अभी मैं आपको प्रेस बताया फेस के बारे आपको क्या बता है मैंने गुरूप बताया क् वेव क्या होगी चलेगी और बैसिकली वेव के वेव को या कहा गया बे unt बोल्रों हो जाए घिरेनर है mathematics परने लगा तो कहानी तो इसको दोड़ा गान ने लगें कि-पा करो यह कहा गया गया क्वेस का की वेलोडी फिल्म यह का फूरक चलेंग अ Bier बनेगा ये ये जो बनेगा ये ये वाला ये जो बनेगा ये ये है वेव का पकेट यह हाँ से उठकर आगे जाएगा थोड़दे बाद वेव रहतो चलेगी तो वेव का पागे जाएगा उटके फिर आगे जाएगा तो उसके लिए तो फिर वाटारम डिसाइड गुरूप वेलसिटी ओप ठीक क्लिया खुप साथ you got a declarative proper ठीक है तो तो टोड़े इस अनग है ना and then tomorrow we will try to adjust the postulate of the counter mechanics or something something and then the first unit है ना and the first unit I hope the first unit either should be end because हम ने क्या क्या बात की यहां पर देखे inodicorancy of the classical mechanics is okay photoelectric phenomena is okay content phenomena is okay and then wave particle dualism is okay the log wave meta is okay I hope and experimental verification मैंने दौनों बताया आपको है दन बागा सा treaty principle is okay complimentary principle oh no complimentary principle बड़ा simple सा है वैसे पता नहीं क्यों डाला हुआ हुआ इस तरह से horrible बना के complimentary principle बड़ा simple सा है की at a single time मतलब एक समय पर एक इवेंट के लिए एक ही इवेंट के लिए एक इवेंट के लिए कोई भी particle donor nature नहीं रखे जैसे अगर मैं अपनी बात करता हूं जैसे माला क्या है कि मैं घर के अंदर I am a husband there ठीक और college में जाके I am a teacher there तो college में तो अगर इस बंड नहीं हो सकता ना घर पर ही तो आगा husband होंगा ना ठीक है तो दा same things is there कि एक जिगा जब परफॉंब जो करेगा यानि एलक्टॉन अगर कहीं जो टुट करें झाल कुब जो चब दुट है ये एलक्टॉर नहीं हो पर अगर्यून अभर है।